Good morning and Jai Hind dear students. Myself Mrs. Pushplata Verma. I am your class teacher. Students, today I will you teach maths. Is everybody ready to start? I think we can start now. So let's go start.
Okay students, today I will you teach maths. और स्टूडेंट्स आई होप आपको पता होगा प्रीवियस वीडियो में हम लोग इनवर्ट्स फिफ्टी तक वन टू फिफ्टी लर्न कर लिए हैं एंड राइट भी। टुडे मैं इनवर्ट्स आपको fifty one to sixty write करवाऊंगी। Okay, listen carefully then follow me. Numbers and number names fifty one to sixty. Okay, ये बेटा आपका क्लास वर्क है, ठीक है, आपका ये क्लास वर्क है। ओके, और डेट आपको सबसे पहले क्लास वर्क एंड डेट और टॉपिक राइट करना है। Okay, listen carefully, count, read and say the number names aloud. Okay, आप देख रहे हैं यहाँ पे फिफ्टी की स्पेलिंग ऑलरेडी मैंने आपको बता दिया है, F I F T Y fifty है ना, फाइव जीरो फिफ्टी की spelling F I F T Y fifty होता है। तो फिफ्टी वन से लेके सिक्सटी तक में वन टू की स्पेलिंग जो होती है वो राइट करेंगे और उससे पहले फिफ्टी की स्पेलिंग आप देख रहे हैं, ठीक है। यहाँ पिक्चर्स के थ्रू आपको इनवर्स बताया गया है। यहाँ पे पिक्चर्स बना है, पिक्चर्स को काउंट करेंगे तो फिफ्टी वन आएगा। Okay, fifty one, fifty two, F I F T Y fifty and three, three की spelling. Next F I F T Y fifty, again four की स्पेलिंग, फिफ्टी फोर, फिफ्टी की स्पेलिंग एंड फाइव की स्पेलिंग क्या हो गया, fifty five. Okay, next fifty six, fifty की स्पेलिंग एंड सिक्स की spelling fifty six. Okay, next fifty seven, fifty की स्पेलिंग अगेन सेवन की स्पेलिंग फिफ्टी एट, फिफ्टी की स्पेलिंग एंड एट की स्पेलिंग फिफ्टी एट। नेक्स्ट फिफ्टी की स्पेलिंग एंड नाइन की spelling fifty nine. Okay, and last में sixty, S I X T Y six की स्पेलिंग क्या होती है, एस आई एक्स सिक्स और T Y sixty. Okay, today बेटा हम लोग क्लास वर्क पे फिफ्टी वन टू पेज में ये राइट किया हुआ है, आप लोग देखिए फिफ्टी वन से फिफ्टी फाइव तक इस पेज में एंड फिफ्टी सिक्स से सिक्सटी तक इस पेज में राइट किया है। आपको भी इनवर्स पहले आप नंबर राइट करेंगे fifty one to six sixty, ठीक है, देन उसका नेम राइट करेंगे यानी इनवर्स राइट करेंगे। ओनली कर्सिव राइटिंग में नीट एंड क्लीन राइट करेंगे। ओके, और बेटा इसको आपको लर्न भी करना है। ओके, ओके, सिक्सटी तक आपको fifty one to sixty spelling write करना है क्लास वर्क पे। Then H W क्या है, लर्न it. अभी आपने जो स्पेलिंग राइट किया है, इनवर्ट्स राइट किया है फिफ्टी वन टू सिक्सटी का, आपको यही लर्न भी करना है। ओके, बुक में पिक्चर्स के थ्रू आपको बताया गया है, पिक्चर्स काउंट बनाया हुआ है, उसको काउंट करना है। तो आप काउंट करेंगे तो सेम उतना ही आएगा, ठीक है। तो बेटा ये आपका आज fifty one to sixty in words write करना है क्लास वर्क पे, then H W में राइट करना है, लर्न करना है। Okay, that's all for today. Have a nice day, bye.